अस्सलामुअलैकुम, welcome to my YouTube channel Sania in the kitchen. आज हम बनाएंगे बीफ कढ़ाई। उसके लिए जो चीज़ें ले रहे हैं, एक किलो बीफ, दो बड़े साइज़ के प्याज कटे हुए, दो टमाटर कटे हुए, पाँच सब्ज़ मिर्चें कटी हुई, एक टेबलस्पून गरम मसाले का पाउडर, एक टेबलस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, एक टेबलस्पून सूखा धनिया, एक टीस्पून हल्दी, टेस्ट के मुताबिक नमक, टू टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ले लेंगे। सबसे पहले कढ़ाई में एक कप ऑयल डालेंगे। इसमें प्याज को फ्राई करेंगे। प्याज को हम लाइट गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। प्याज फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, सब मिर्चें डाल देंगे, इनको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसमें टमाटर डालेंगे और इनको मिक्स कर लेंगे। अब इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। सबसे पहले कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे, हल्दी डालेंगे, Garam Masala Powder डालेंगे, सूखा धनिया डालेंगे और नमक डाल के इनको मिक्स कर लेंगे। अब इसमें बीफ शामिल करेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। तकरीबन दस मिनट तक बीफ को भूनेंगे। अब इसमें दो किलो पानी ऐड करेंगे। इसको एक दफ़ा हिलाएंगे और तीस मिनट के लिए ऊपर से कवर कर देंगे ताकि बीफ अच्छी तरह से पक जाए। तीस मिनट बाद इसको दोबारा चेक करेंगे। पानी काफ़ी हद तक खुश्क हो चुका है। अब इसको एक दफ़ा हिलाएंगे। पाँच मिनट तक इसको पकाएंगे। बीफ अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसमें दही शामिल करेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे।
इसमें हरा धनिया डालेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसमें कटी हुई सब मिर्ची और अदरक डालेंगे और इनको मिक्स कर लेंगे। बीफ कढ़ाई रेडी है, अब इसको डिश आउट करेंगे। स्पाइसी बीफ कढ़ाई तैयार है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।